आज लजीज पक्वार में बर्न रही है एद स्पेशल दावत स्पेशल बहुत ही जबरदस चिकन नहारी और इस नहारी को बनाना बेंतिहा आसान है पूरे यूट्यूब पर आपको इतनी आसान रेसिपी कहीं पर भी नहीं मिलेगी तो पूरे टिप्स और ट्रिक्स के साथ मै पूरा वाच करें तब ही आपकी जो नहारी एक दम परफेक्ट बन कर तयार होगी तो जल्दी से चलेंगे रेसिपी के तरफ इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहां पर लिया था चिकन तो मेरे पास 400 ग्राम चिकन था अच्छे से उसे वाच कर लिया था एक कुकर ल इसे हमारा चिकन यहां पर अच्छे से फ्राई हो जाएगा इसमें शामिल कर देंगे वन टीस्पून भरकर लसन अदरग का पेस्ट और लसन अदरग के पेस्ट को डाल कर भी अच्छे से भून लेंगे एक से दो मिनट के लिए और इसको बनाना इतना असान इसलिए कि मैं इसे नहारी मसाले से बनाकर त्यार कर रही हूं इसके साथ इसमें कोई भी और इसपासिस नहीं जाएंगे तो मैंने यहां पर 2 टेबल स्पून भरकर दही ली थी उसमें 3 टी स्पून भरकर नहारी का मसाला एट करा है इसका एक पेस्ट बना लेंगे इस तरह से अच्छे से मेक्स कर लेंगे यहां पर मैं हमेड नारी मसाले कर इसले के रहheart quan में उखे, तो कि आ लेंगेyou on a पर मैं होमेड मासाली के लिए खिर इंतर में आपए लेगे नारी Maasalा जो हूं जो ..." तेसे में पाउडर पाउडर भी प्रण भी टेस्पून अपने टेस्ट के अपने प्रूडिंग कर सकते हैं बाकि कोई नहीं जाएंगे क्योंकि सभी मसाले में डले हुए हैं तो इनारी बनाना इसलिए बहुत आसान है तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राइ करें अब मैं यहाँ पर शामिल कर रही हूं हाफ किलास पानी और कुकर की लिड लगा देंगे दो-तीन सीटी लगा लेंगे जिससे चिकन जो अच्छा से टेंडर हो जाए तो चिकन यहाँ पर बहुत अच्छे से गल चुका था यह मैं आपको चेक कराती हूं सिर्फ मैंने यहाँ पर तीन सीटी लगाए थी क्योंकि चिकन जो है वह बहुत जल्दी से गल जाता है तो यह बहुत अच्छे से टेंडर हो गया अब हमें इसका में स्टैप करना है आप इसे जरूर यह देखें आप बहुत यह अच्छे से इस पर रोगन आगया और जब तक नहारी में रोगन नहीं होगा तब तक आपकी नहारी मज़ेदार नहीं लगेगी तो इस स्टैप को जरूर फॉलो करें इस तरह इस तरह करके आप जितना भी इसका रोगन है उपर उपर का वो सार नहारी बन कर देख सकते हैं कि इस तरह से नहारी a मुछ नारी नहारी का पनिए. तो हमारी मज़ेदार सी नहरी बन कर तयार हो गई ए बहुत ही जबरदस बहुत ही लाजवाब बनी थी इसे हम सर्व करेंगे और यह निकाल लेंगे एक बॉल में तो अब मैं आपको बताऊंगी कि मैंने यहां पर रोगन क्यों उतारा था क्या होता है कि जब हम नहारी में आर्टिका ये बेसन कालन शामिल करते हैं तो उससे जो है सारा रोगन उड़ जाता है इस एद के मौकर पर इस रसीपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट सेशन में जबताएं कि आपकी चिकन नहारी कैसी बनी वीडियो अची लगे तो लाइक करें चानल को सब्सक्राइब करें फामिली फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें अगली रसीपी के साथ फिर से मुला करूंगी तब तक के लिए अपना ख्याल रखेगा दौा में याद रखेगा बाइटे के